हेलो फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम लोग आने वाले असम गवर्नमेंट का जितना भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम से सारे एग्जाम्स के लिए General Knowledge का मोस्ट इंपॉर्टेंट एक टॉपिक असमीज लिटरेचर से 20 एमसीक्यूज देखेंगे। फ्रेंड्स, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते रहते हैं सर करंट अफेयर्स का वीडियो बनाइए। तो फ्रेंड्स, हर रोज मैं करंट अफेयर्स का एक वीडियो आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं। तो नए जो चैनल है उस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो इस वीडियो के नीचे आप लोगों को Link मिल जाएगा, आप उस Link के ऊपर क्लिक करके उस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि करंट अफेयर्स का कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन नंबर 1 इसमें बोल रहा है, देखिए, the first Assamese who won Jnanpith award. पहला असमीज कौन है जिन्होंने ज्ञानपीठ अवार्ड जीता है? सो, पहला असमीज जिन्होंने ज्ञानपीठ अवार्ड जीता है उनका नाम है आपका बीरेंद्र कुमार भट्टाचार्य। तो इस क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C, Birendra Kumar Bhattacharya. Next question number 2 में बोल रहे देखिए, who is the first president of Ahom Sahitya Sabha. Ahom Sahitya Sabha का पहला प्रेसिडेंट कौन थे? सो आहोम साहित्य सभा का पहला प्रेसिडेंट थे आपका पद्मनाथ गोहाई बरुआ। तो इस क्वेश्चन नंबर 2 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option A, Padmanath Gohain Baruah. Next question number 3 में बोल रहे देखिए, who is the first Assamese translator of Ramayana. पहली बार आपका रामायणा को किसने असमीज में ट्रांसलेट किया था? सो, पहली बार रामायणा को असमीज में ट्रांसलेट किया था आपका माधव कंदाली ने। तो इस क्वेश्चन नंबर 3 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B, Madhav Kandali. Next question number 4 में बोल रहे देखिए, which is the first Assamese romantic poem. पहला असमीज रोमांटिक पोएम का नाम क्या है? सो, पहला असमीज रोमांटिक पोएम का नाम है आपका बन कुनवरी। तो इस क्वेश्चन नंबर 4 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, बन कुनवरी। अभी ये जो बन कुनवरी ये क्या है? ये आपका पहला असमीज रोमांटिक पोएम है। तो इस पोएम का राइटर कौन है? इस पोएम का राइटर है आपका चंद्र कुमार अग्रवाला। इनका नाम भी आप लोगों को याद रखना है, एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 में बोल रहे देखिए, the first Assamese who won Arjun award. पहला असमीज कौन है जिन्होंने अर्जुन अवार्ड जीता है? सो पहला असमीज जिन्होंने अर्जुन अवार्ड जीता है उनका नाम है आपका Bhageswar Barua. Bhageswar Barua was the first Assamese who won Arjun award. तो इस क्वेश्चन नंबर 5 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C, Bhageswar Barua.
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहे हैं देखिए the first drama translated from Sanskrit to Assamese. पहला ड्रामा जिसको संस्कृत से असमीज में ट्रांसलेट किया गया था उसका नाम क्या है? तो पहला ड्रामा जिसको संस्कृत से असमीज में ट्रांसलेट किया गया था उसका नाम है आपका शिखर। तो इस क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Shikhar. Next question number seven में बोल रहे देखिए what is the first Assamese monthly magazine. पहला असमीज मंथली मैगजीन का नाम क्या है? सो, पहला असमीज मंथली मैगजीन का नाम है आपका अरुणोदय। तो इस क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Arunoday. Next question number eight में बोल रहे देखिए what is the first Assamese daily newspaper. पहला असमीज डेली न्यूज़पेपर का नाम क्या है? सो, पहला असमीज डेली न्यूज़पेपर का नाम है आपका दैनिक बातोरी। तो इस क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी दैनिक बातोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन में बोल रहे देखिए who translated the drama Shakuntala from Sanskrit to Assamese. ये जो ड्रामा है शकुंतला, इस ड्रामा को किसने संस्कृत से असमीज में ट्रांसलेट किया था? सो शकुंतला ड्रामा को संस्कृत से असमीज में ट्रांसलेट किया था आपका लंबोदर बोरा ने। तो इस क्वेश्चन नंबर नाइन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option D Lambodar Bora. Next question number ten में बोल रहे देखिए who is called Kala Guru. Kala Guru किन को कहा जाता है? सो काला गुरु कहा जाता है आपका विष्णु प्रसाद राभा जी को। विष्णु प्रसाद राभा जी को काला गुरु कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option D Bishnu Prasad Rabha. Next question number eleven में बोल रहे देखिए Sahitya Akademi award winning book Dev Dev Lengkui is written by. ये जो बुक है इस बुक को आपका साहित्य अकादमी अवार्ड भी मिला है इस बुक का राइटर को। तो यहां पर ये जो बुक है देव लेंकुई, ये जो बुक है इस बुक का क्या है, इस बुक का राइटर कौन है? तो ये जो बुक है इस बुक का राइटर है आपका रीता चौधरी। यहां पर भी आप नाम देख सकते हैं रीता चौधरी। तो यहां पर इस क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Rita Chaudhary. Next question number twelve में बोल रहे देखिए when was Bodo Sahitya Sabha established. Bodo Sahitya Sabha कब एस्टेब्लिश्ड किया गया था? So Bodo Sahitya Sabha was established in the year 1952। तो इस क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी 1952।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 में बोल रहे देखिए who was the writer of Kirtan Ghosa. Kirtan Ghosa का राइटर कौन है? सो, कीर्तन घोषा का राइटर है आपका श्रीमंत शंकरदेव। तो इस क्वेश्चन नंबर 13 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B Srimanta Sankardev. Next question number 14 में बोल रहे देखिए who is the writer of the book Pabitra Assam. Pabitra Assam जो बुक है इस बुक का राइटर कौन है? सो, पवित्र असम जो बुक है इस बुक का राइटर है आपका महेश्वर नियोग। महेश्वर नियोग ही आपका पवित्र असम बुक का राइटर है। तो इस क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option A Maheshwar Neog. Next question number 15 में बोल रहे देखिए who translated Mahabharata Mahabharata in Assamese. Mahabharata को असमीज में किसने ट्रांसलेट किया था? सो, महाभारत को असमीज लैंग्वेज में ट्रांसलेट किया था आपका राम सरस्वती ने। तो इस क्वेश्चन नंबर 15 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option B Ram Saraswati. Next question number 16 में बोल रहे देखिए who is the father of Assamese prose. Assamese prose का फादर किन को कहा जाता है? तो असमीज प्रोज का फादर कहा जाता है आपका भट्टदेवा को। तो इस क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Bhattadeva. Next question number 17 में बोल रहे देखिए who is the father of Assamese short stories. Assamese short stories का फादर किन को कहा जाता है? तो असमीज शॉर्ट स्टोरीज का फादर कहा जाता है आपका लक्कीनाथ बेजबरुआ जी को। तो इस क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option D. Next question number 18 में बोल रहे देखिए who was the author of Asamiya Sahitya Buranji. Asamiya Sahitya Buranji जो है इस का ऑथर कौन है? तो असमिया साहित्य बुरंजी का ऑथर है आपका देवेंद्रनाथ बेजबरुआ। तो इस क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Debendranath Bezbaroa. Next question number 19 में बोल रहे थे कि who is known as Bihogi Kabi. Bihogi Kabi किन को कहा जाता है? सो बिहोगी कवि कहा जाता है आपका रघुनाथ चौधरी जी को। तो इस क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option C Raghunath Choudhury. Next question number 20 में बोल रहे थे कि who is known as Agni Kavi. Agni Kavi किन को कहा जाता है? तो अग्नि कवि कहा जाता है आपका कमलाकांत भट्टाचार्य को। तो इस क्वेश्चन नंबर 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी कमलाकांत भट्टाचार्य। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आपको नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.